Hello everyone, welcome to Abhipedia. काफ़ी स्टूडेंट्स की इंक्वायरी आ रही है कि मैम हमने कंप्लीट सिलेबस कवर कर लिया है, बट जब हम Mock Test अटेम्प्ट करते हैं इन दैट केस हमारा स्कोर इतना नहीं बन पा रहा है, हमारा स्कोर कम बन रहा है, तो हम कैसे अपने स्कोर को इंक्रीज़ करें? हम प्रॉपर तरीके से अटेंड कर रहे हैं मॉक टेस्ट्स बट नहीं, बट अगर हमारा मॉक टेस्ट में ही स्कोर नहीं आ पा रहा है then how can we expect a good score in our exam. अब देखिए जो स्टूडेंट्स अभी जैसे एसबीआई का पेपर आ रहा है, है ना, अभी है नियर अबाउट वन मंथ, वन मंथ भी कंप्लीट नहीं है हमारे पास में, तो अब उस केस के अंदर हम किस स्टेज पे हैं कि जस्ट हमने मैक्सिमम मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने हैं। मैं यही सजेस्ट करती हूँ कि हाँ जी, सिलेबस आई होप सभी का कंप्लीट हो गया होगा, सिलेबस सभी का कंप्लीट हो गया होगा, एंड जो फंडामेंटल कंसेप्ट्स हैं आई होप वो भी सभी ने अभी तक क्लियर कर लिए होंगे। Now this is the time कि हाँ जो हमारे वीक एरियाज हैं उनको फाइंड आउट किया जाए और उनको कवर अप किया जाए। ओके, तो अब बात करें कि फिर कैसे हम उनको कवर अप करें। तो सबसे पहले तो देखिए, जब भी आप मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करते हो, सभी ने ध्यान से सुनना है, जब आप मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करते हो इन दैट केस ऐसा नहीं है कि हाँ एक टेस्ट आपने पूरा कंप्लीट अटेम्प्ट कर लिया एंड आफ्टर अटेम्पशन हमने देखा कि मेरा स्कोर तो काफ़ी कम आ रहा है, और जब हमारा स्कोर कम आ रहा है और उस टाइम पे हम डीमोटिवेट होके बैठ गए। There are two type of students. एक स्टूडेंट क्या है, डीमोटिवेट होके साइड में बैठ गया कि भाई इस बार तो मेरी प्रिपरेशन है नहीं, नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए जाएँगे, ठीक है। जो दूसरा है, ठीक है, वो क्या कर रहा है कि नहीं, कहाँ पे मैं पहले एनालाइज करूँ कि कहाँ पे कमी आ रही है, क्या क्या मेरे वीक एरियाज है, क्यों मेरा जो स्कोर है वो कम आ रहा है, कैसे मैं इसको इंक्रीज कर सकता हूँ, अभी तो मेरे पास टाइम है, अभी तो मेरे पास टाइम है। तो हमें फर्स्ट कैटेगरी के अंदर सबसे पहले तो देखिए सबकॉन्शियस माइंड की पावर बड़ी ज़बरदस्त होती है, ठीक है। तो सबकॉन्शियस माइंड में ये बात बिल्कुल भी नहीं आने देनी कि हाँ नहीं आ रहा है तो इस बार मुझसे नहीं हो पाएगा। ओके, अब हमें जाना है दूसरी तरफ। तो उस केस के अंदर क्या है कि जैसे अगर मान लीजिए आप टेस्ट अटेम्प्ट कर रहे हो, आपने एक पर्टिकुलर टेस्ट है, टेस्ट को आपने अटेम्प्ट किया है, यू अटेम्प्टेड हंड्रेड क्वेश्चंस, ठीक है ना, sorry in test you have hundred questions and you can attempt only fifty, okay. In that case अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि भाई मैंने फिफ्टी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करे, ठीक है। अब उसके बाद ऐसा नहीं कि चलो फिर सेकंड मॉक के लिए चले जाओ, नहीं, करना क्या है, जब आप मॉक टेस्ट आपने अटेम्प्ट कर लिया, जितने भी क्वेश्चन आपके अटेम्प्ट हुए, then after that you should analyse that test.
ऐसा नहीं है कि सिर्फ 50 क्वेश्चंस कर लिया और फिर सेकंड मॉक के लिए आप शुरू हो जाओ, नहीं। क्या करना है, आपने एनालाइज करना है अपने टेस्ट को कि मेरे टेस्ट में कैसे क्वेश्चंस आए हुए थे, ठीक है। अब जैसे हम देख रहे हैं कि हाँ जी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के मुझे 5 क्वेश्चंस मिले हैं, तो 5 क्वेश्चंस में मुझे कितना टाइम लग रहा है, ठीक है, और कैसी क्वाड्रेटिक इक्वेशंस हैं और मुझे कहाँ पे प्रॉब्लम आती है इनको सोल्व करने में, ठीक है, क्या मैं 2 मिनट्स के अंदर इसको कर पा रहा हूँ, ठीक है। आपने एनालाइज किया, same way you analyse number series, same way you analyse data interpretation, single single topic के ऊपर आपने थोड़ा सा टेस्ट के बाद में एनालाइज करना है उसको कि मैं कहाँ पे बैक जा रहा हूँ, कहाँ पे आ, जो मेरा फोकस है वो बन नहीं पा रहा है, सो that कि मैं उसको नहीं अटेम्प्ट कर पा रहा हूँ। ओके, तो उसके लिए आपने अब आपने उसके लिए करना क्या है कि जो टॉपिक्स आपके वीक है, फॉर एग्जांपल क्वाड्रेटिक इक्वेशन की अगर हम बात करें तो आपको अभी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर ही, फॉर एग्जांपल आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन आता है बट क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर ही आपने फाइव टू सिक्स मिनट्स यहाँ पे ले लिए हैं और वहाँ पे भी आपकी फाइव के अंदर से वन टू और टू क्वाड्रेटिक इक्वेशन मान लीजिए हमारे रॉन्ग हो गई है, तो उस केस के अंदर हमें क्या पता चला कि ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है मुझे थोड़ा सा आता तो है बट इस पे मुझे बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। ओके, तो आप क्या करोगे, उस पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर टॉपिक को आपने पिक करना है and after that you will go for that particular topic की उसके छोटे छोटे कंसेप्ट और स्पीड बढ़ानी है। मीन्स कि पहले उस पर्टिकुलर टॉपिक को हमने uh, अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। सेम वे हमने देखा कि हाँ नंबर सिस्टम में प्रॉब्लम, सॉरी नंबर सीरीज में प्रॉब्लम आ रही है, तो नंबर सीरीज के काफ़ी सारे क्वेश्चंस पे आपने प्रैक्टिस कर लेनी है विद टाइमर, टाइमर के साथ में हमने प्रैक्टिस करनी है। व्हाट एम आई सेइंग कि जो आप पहले सेक्शनली सेक्शनली आप प्रिपेयर करो। जैसे फॉर एग्जांपल हम जैसे क्वांट की बात करें तो क्वांट के अंदर पहले सेक्शनली आप प्रिपेयर करो कि हाँ ये ये टॉपिक्स प्रिपेयर कर लिए, फिर सेक्शनल टेस्ट हमने लगाया, उसके बाद में आप कंप्लीट मॉक पे आना। स्टार्टिंग में डायरेक्ट कंप्लीट मॉक पे नहीं आना है, पहले हमने सेक्शनल जो है उसको प्रिपेयर करना है and after that you will go for the complete mock. Okay, ऐसा कर सकते हो कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम वीक में देखें तो उसमें आप फाइव फाइव क्या कर रहे हो, आप सेक्शनल टेस्ट लगा रहे हो, ठीक है, और उसके बाद में टू आपने कंप्लीट मॉक लगा दिया, ठीक है। फिर जब आप कंप्लीट मॉक लगा रहे हो तो फिर आप देखो कि हाँ जिन जिन सेक्शंस को मैं ऑलरेडी प्रिपेयर कर चुका हूँ, कर चुकी हूँ, उसके अंदर ऑब्वियसली I am improved. आप देखोगे कि हाँ ये सेक्शंस के अंदर मैं इंप्रूव हूँ एंड I am improving, ठीक है। और again when you go for the complete mock again you will analyse कि हाँ अब मैं कहाँ पे लाई कर रहा हूँ।
ठीक है ना। जो जहां जहां पे भी आपकी लैकिंग है उन उन पॉइंट्स को आपने फिर अगेन नोट डाउन करना है। You will prepare those sections and then again you will go for the complete mock. Okay, ऐसा नहीं करना है कि हाँ एक मॉक लगाया फिर उसके बाद दूसरे पे चले गए, फिर तीसरा और चौथा, नहीं, ऐसे नहीं। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या कि जब भी आप कंप्लीट मॉक कर रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल अब आपके सेक्शनल भी कंप्लीट हो गए and then you are improving, ठीक है, बट उसके बाद भी जब भी आप कंप्लीट मॉक करते हो या फिर सेक्शनल के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, तो जब भी आप टेस्ट लगा रहे हो तो उस केस में ये देखो कि मुझसे कौन कौन से क्वेश्चंस नहीं हो पा रहे, कौन कौन सी टाइप्स में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, उन पर्टिकुलर क्वेश्चंस के सॉल्यूशन को आप करो। ओके, उस क्वेश्चन को देखो कि हाँ इसको मैं ऐसे सॉल्व कर रहा था, कर रही थी, बट एक्चुअल में अगर मैं इसको इस ट्रिक के साथ सॉल्व करूँ तो मेरा कम टाइम लगेगा, तो उन उन पर्टिकुलर टाइप्स के ऊपर भी आप प्रैक्टिस करोगे। ओके, तो इस तरह से अगर आप करते हो इन that case आप ऑटोमेटिकली देखेंगे कि आपके जो स्कोर है वो इंक्रीज हो रहा है, और जब आपका स्कोर मॉक टेस्ट के अंदर इंक्रीज हो रहा है, in that case obviously when you will go in your exam with the confidence कि हाँ मेरे तो मॉक्स के अंदर इतने बन रहे थे मार्क्स, ठीक है, then you will definitely improve your score in exam also. Okay, तो ये तो हो गया कि हाँ जिन स्टूडेंट्स का अभी एग्जाम है, जिन स्टूडेंट्स का अभी एग्जाम है तो उनके लिए हम हमारे पास में नियर अबाउट वन मंथ है और अब हमने ऐसे करना है, ठीक है। बट अभी कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अभी ट्वेंटी थ्री के लिए प्रिपेयर करना है, तो उनको मैं अभी से बता दूं कि स्टार्टिंग से ही आपने क्या करना है, सबसे पहले अपना बेस स्ट्रॉन्ग करिए, अपने फंडामेंटल्स आपने क्लियर करने हैं, ठीक है ना। एंड जब फंडामेंटल क्लियर कर रहे हो then you will practice on single single topics, okay, and then you will practice on the mixed questions and then go for the complete mock tests. Okay, ऐसा नहीं है कि हाँ जी अगली बार मैंने पेपर देना तो स्टार्टिंग से ही मॉक्स हम शुरू कर दे, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स मैंने देखा है जिनसे बात करें कि हाँ मैडम मैं मॉक्स लगा रहा हूँ तो उससे मेरी प्रैक्टिस हो जाएगी, उससे मैं अपने एग्जाम की प्रिपेयर कर रहा हूँ, I am preparing through mock test. नहीं, ऐसा नहीं है। First of all clear your fundamentals, complete the syllabus and then go for mocks. Otherwise क्या होगा कि अपना मोरल डाउन हो जाएगा, और जब मोरल डाउन हो जाता है इन that case हम एग्जाम में एक तरह से बैठने से पहले ही फेल्योर को फेस कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं करना है। सबसे पहले हमने ये देखना है कि पहले मैं क्या करूं कि मेरे वीक एरियाज हैं उनको मैं कवर अप करूं, then मैं Mock Test अटेम्प्ट करूं, और टेस्ट के अंदर भी जहां जहां पे भी मुझे जिन जिन सेक्शंस के अंदर प्रॉब्लम आ रही है उन पर्टिकुलर एरियाज को मैं कवर करूं, then फिर मैं Mock Test अटेम्प्ट करूं, और फिर जब मैं इम्प्रूव कर रहा हूँ, जब मैं इम्प्रूव कर रही होंगी तो ऑटोमेटिकली हमारा मोरल अप होगा, ठीक है, we will be more confident than before. Okay, and when you will go for the exam with confidence, then obviously हमारे पास में पहले से ही है कि हाँ हमारा पेपर के अंदर अच्छा स्कोर आएगा। ओके, तो सभी ने इस तरह से प्रिपेयर करना। डन। जैसे तो आप Mock Tests, Mock Tests कहीं से भी आप ले सकते हैं, ठीक है। Abhipedia के भी Mock Tests अवेलेबल हैं and these are very good. अब यहाँ पे देखिए, अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए इन that case हमारी साइट है, और टेस्ट के लिए स्पेशली अभी जैसे SBI PO का टेस्ट है तो PO के टेस्ट के लिए यहाँ पे हमारे पास में टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, जिसके अंदर हम आपको sectional as well as complete mock test provide करें। सेक्शनल टेस्ट भी आपको मिल रहे हैं एज वेल एज आपको मॉक कंप्लीट मॉक्स भी मिल रहे हैं। यस, यहाँ पे आप देख सकते हो। Yes, this is SBI PO complete test. Complete test इसके अंदर 50 टेस्ट हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसके अंदर 20-20 सेक्शनल टेस्ट है। Yes, you are getting sectional test as well as complete test. तो टोटल 50 टेस्ट हैं यहाँ पे। ओके, एक बार आप चेक करने के लिए फ्री टेस्ट्स भी ले सकते हो। We are also providing 4 free test, जिसके अंदर 3 सेक्शनल है, 1 is quantitative aptitude, 1 is logical reasoning, 1 is English and 1 is complete mock. Okay, तो आप पहले इसको भी चेक कर सकते हो and after that you can go for the complete. Done. अगर आपको सेक्शनल अच्छे से prepare and you just want complete mocks, तो वो भी यहाँ पे अवेलेबल है, यहाँ पे आप देख सकते हो। यस, ये है आपके पास में, हाँ जी, logical reasoning test 10 test. Sectional अगर आपको चाहिए, सेक्शनल में प्रॉब्लम आ रही है, SBI PO quant test 10 test are available, then complete mocks 20 complete mocks are there, 10 English. And अगर आपको मेंस के लिए भी सेक्शनल और फुल लेंथ टेस्ट की रिक्वायरमेंट है, इन that case mains के लिए भी टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। Okay, in which you get 27 test. तो जिन जिन भी स्टूडेंट्स को टेस्ट सीरीज की रिक्वायरमेंट है, you can follow this link, आप इस लिंक को फॉलो कर सकते हो। तो I hope this video will be very helpful for you कि हाँ कैसे हमने प्रिपेयर करना है। फिर भी अगर कोई भी माइनर सा आपके माइंड में डाउट आता है, in that case you can comment in the comment section. और जिन जिन स्टूडेंट्स ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, जिससे कि जो भी, जो भी न्यू हम वीडियोस अपलोड कर रहे हैं उनका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके और आपकी प्रिपरेशन के अंदर भी हेल्पफुल रहे। ओके, जुड़िए बेटा। देखिए अगर आप हमारे साथ जुड़ते हो इन that case एक तरह से हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है to guide you at each step. Okay, we will definitely guide you each step. अगर आप बैंकिंग के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं then जुड़िए हमारे साथ में। ओके, और जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है without any hesitation comment in the comment section. Thank you.